अच्छा ये बता कि टॉप पाँच बैंकिंग सेक्टर के शेयर कौन कौन से हैं?
आज मैं आपको टॉप फाइव बैंकिंग सेक्टर के शेयर बताता हूँ। जो मैं बताऊंगा ये मार्केट कैप के हिसाब से होंगे, मतलब जिसकी सबसे ज़्यादा मार्केट कैप वो सबसे नंबर वन पे और जिसकी सबसे कम मार्केट कैप वो नंबर पाँच पे। तो ये जो पांच मैं बैंकिंग शेयर बताऊंगा ये मार्केट कैप के हिसाब से होंगे और इनकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी होगी। तो नंबर वन पे आता है H D F C bank. ये H D F C bank को आप लंबे समय के लिए बैंकिंग का शेयर खरीद सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा शेयर है और H D F C bank में लोगों का भी काफ़ी विश्वास है। दूसरे नंबर पे आता है I C I C I bank. H D F C bank की तरह I C I C I bank भी काफ़ी अच्छा बैंकिंग शेयर है और ये प्राइवेट बैंक है, तो इसको भी आप खरीद सकते हैं। तीसरे नंबर पे आता है State Bank of India. State Bank of India एक सरकारी बैंक है और मार्केट कैप के हिसाब से इंडिया का तीसरा सबसे बड़ा बैंक है, तो इसको भी आप खरीद के रख सकते हैं। और चौथे नंबर पे है कोटक महिंद्रा बैंक। कोटक महिंद्रा बैंक एक प्राइवेट बैंक है और मार्केट कैप के हिसाब से इंडिया का चौथा सबसे बड़ा बैंक है, तो इसको भी आप लंबे समय के लिए खरीद सकते हैं और लंबे समय में आप पैसा बना सकते हैं। और जो पांचवें नंबर पे है, पांचवें नंबर पे है एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक भी एक प्राइवेट बैंक है और इसमें भी लोगों का बहुत ज़्यादा विश्वास है, तो एक्सिस बैंक को भी आप लंबे समय के लिए खरीद सकते हैं और इसमें आप लंबे समय में मुनाफा कमा सकते हैं। तो ये पांच बैंकिंग शेयर हैं जो लंबे समय में आप अगर खरीदोगे तो आपको मुनाफा होगा।